नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम पढ़ रहे थे संस्कृत व्याकरण और संस्कृत व्याकरण के अंदर हमारी क्लास नंबर तेरह और क्लास नंबर चौदह के अंदर, क्लास नंबर तेरह के अंदर हमने तत्पुरुष समास, क्लास नंबर चौदह के अंदर हमने क्रमधारय समास और क्लास नंबर आज रहेगी हमारी पंद्रह, जिसके अंदर हम देखेंगे द्विगु समास। दोस्तों बहुत जगह आपने समास टॉपिक पढ़ा होगा दोस्तों, लेकिन दिक्कत यह आती है कि सर पढ़ते हैं उस वक्त तो याद हो जाता है, लेकिन बाद में भूल जाते हैं। तो मित्रों यहां पर अगर आप पढ़ोगे और उदाहरण जो मैं यहां पे महत्वपूर्ण उदाहरण आपके सामने रखूंगा वो उदाहरण देखोगे तो ये टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा। तो एक बार जिन साथियों ने क्लास नंबर तेरह और क्लास नंबर चौदह नहीं देखी है वो प्ले लिस्ट में चले जाइए, संस्कृत के नाम से प्ले लिस्ट बनी हुई है, उसके अंदर जाकर सबसे पहले तेरह नंबर, फिर चौदह नंबर और फिर ये क्लास एक बार जरूर देख लें। दोस्तों आप सभी मित्रों का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए मित्र आए हैं वो संस्कृत को अगर ट्रिक के साथ या अच्छे तरीके से पढ़ना चाहते हैं, जिंदगी भर याद रखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के पास शेयर करके जरूर पहुंचा दे। दोस्तों चलते हैं दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा द्विगु समास। क्या होता है, कैसे इसको पहचाने। सबसे सिंपल समास के जो प्रकार हमने पढ़े हैं उनमें अगर हम बात करें कि सबसे सरल कौन सा समास है तो वो आपका द्विगु समास है। दोस्तों याद क्या रखना है, आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों एक सूत्र दिखाई दे रहा है, यह सूत्र आपको याद रखना है। और मैंने पहले भी बोला था कोई सा भी समास हो उसके जो सूत्र है दोस्तों वो आपको याद जरूर करने हैं, चाहे समास हो चाहे कारक हो, क्योंकि समास और कारक टॉपिक के अंदर जो क्वेश्चन आता है, जो प्रश्न एग्जाम के अंदर पूछा जाता है मित्रों, वो सूत्र से रिलेटेड ज्यादा पूछा जाता है। यहां पर आप क्या करते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बात करते हैं हम द्विगु समास का सूत्र है उसकी संख्या पूर्वो द्विगु। आ गया समझ में, संख्या पूर्वो हो द्विगु मतलब क्या है इसका समझिए दोस्तों। ये सूत्र है, इसका अर्थ क्या है जो मैं नीचे लिख कर लाता हूं, जिससे आप अगर अपने नोटबुक में लिखना चाहते हैं तो आसानी से लिखते जाइए और क्लास एक से लेकर अपने नोट्स है वो तैयार करते जाइए मित्रों, जिससे बहुत आसानी होगी आपको संस्कृत पढ़ने में। एक बार रिवीजन कर लोगे एग्जाम से दो या तीन दिन पहले ही नोट्स का, तो आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन होगा वो सही जरूर होगा। चलते हैं सूत्र की ओर। संख्या पूर्व हो द्विगु, जब क्रमधारय समास में मित्रों आप सभी को पता है कि तत्पुरुष समास के अंदर ही क्रमधारय और द्विगु समास आते हैं, और जो हमारा द्विगु समास है ये क्रमधारय का भेद माना जाता है दोस्तों। तो जब क्रमधारय समास में प्रथम शब्द संख्यावाची हो और दूसरा शब्द कोई संख्या हो तो उस समास को द्विगु समास कहते हैं। क्या कहना चाहता है, जैसे यहां पे आपके पास संख्या आ गई चार और इसके साथ कोई आपके यहां पे संख्यावाची शब्द आ गया और इसके साथ कोई संज्ञा जुड़ी हुई है, कोई संज्ञावाची शब्द है, तो यहां पे तो होना चाहिए संख्यावाचक जिसकी गिनती करते हैं। जैसे एक, दो, तीन, चार, और इसके साथ क्या हो, संज्ञा, कोई संज्ञा शब्द हो तो वहां पर हमेशा कौन सा समास होगा, द्विगु समास होगा। तो या तो आसानी से रह जाएगा, बहुत जगह आपने पढ़ा है, लेकिन बात कहां पर आती है कि विग्रह का अगर पूछ लिया जाता है तो हम गलती कर बैठते हैं। उसका भी हम तरीका देखेंगे इस वीडियो में। आगे चलते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर इसको पहचानना है कि जो द्विगु समास है ये कैसे होता है, तो यहां पे देखिए द्विगु, दो यहां पे वर्ण है, पहला है द्वि, दूसरा है गु। द्वि क्या है, एक संख्यावाची शब्द है। द्वि क्या है, संख्यावाचक शब्द है, संख्यावाची शब्द है दोस्तों। गु की बात करें जिसको हम गो बोलते हैं, ये क्या है, एक संज्ञा है। तो समझ में आ जाएगा ना, पहला जो इसका पद आ रहा है, पहला जो पद है या पहला शब्द होगा जो हमारे आगे उदाहरण आएंगे उनका, वो तो संख्यावाची होगा, और दूसरा यानी उत्तर पद वो क्या होगा, संख्या होगा। यही आपको याद रखना है दोस्तों। तो शायद ये सभी को याद है, ऐसा का ऐसा ही आप अपनी नोटबुक में बना लें, जिससे आप भविष्य में जब भी पढ़ेंगे तुरंत, ये एक तरीका होता है, ट्रिक होती है जिससे आप जल्दी से पहचान जाओगे। आगे चलते हैं दोस्तों। यह समास प्राय समूह अर्थ में होता है। इस समास के अंदर आपको समाहार, जो समाहार यानी समूह है का बोध होगा। कोई भी जो इसका उदाहरण है उसके अंदर आपको समाहार जरूर मिल जाएगा दोस्तों। आगे क्या लिखा है, इसके विग्रह में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। याद रखना है यह समाहार के लिए प्रयुक्त होता है, और जो द्विगु समास की हम विभक्ति विग्रह करते हैं तो जो विभक्ति है वो कौन सी होती है, षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है दोस्तों इसके अंदर। यह हो गया हमारे द्विगु समास की जो सामान्य जानकारी। लेकिन हमने बात की थी कि महत्वपूर्ण उदाहरण भी आपके सामने रखेंगे, तो चलते हैं महत्वपूर्ण उदाहरणों की ओर दोस्तों। जो महत्वपूर्ण पांच छह उदाहरण है वो आपके सामने मैं यहां पे रख दूंगा, जिससे एग्जाम के समय आपको बहुत आसानी होगी। पंचानाम गवाम समाहार, यहां पे देखिए आपको षष्ठी विभक्ति और समाहार समूह का बोध हो रहा है। तो जहां पर अगर विग्रह दिया हुआ हो तो जहां पर समाहार प्रयुक्त होगा, समूह का बोध होगा, वहां पर आपको द्विगु समास करना है दोस्तों। पंचानाम गवाम समाहार है, पंचगवम। आगे है द्विमुखी, द्वयो मुखयो समाहार। अब पहचाने, यहां पे देखिए दोस्तों, एक बार देखिए आप, पंचगवम, यहां पे गवम है दोस्तों और यहां पे पंच है। ये क्या है, ये एक संख्यावाचक है। ये क्या है, ये एक संज्ञा है, है दोस्तों। इसी प्रकार द्वि क्या है, संख्यावाचक, और मुखी क्या है, संज्ञा है। त्रिभुवनम, त्रि क्या है, संख्यावाचक, और भुवनम क्या है, संज्ञा है दोस्तों। कोई सा भी उदाहरण हो हमारा इसी प्रकार मिलेगा। तो जिसमें पहला जो पहला पद होगा या पहला वर्ण होगा वो क्या होगा, आपके संज्ञावाचक होगा, संख्यावाचक। और दूसरा उत्तर वो क्या होगा, संज्ञा, संख्या और संज्ञा। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट उदाहरण है हमारा त्रिभुवनम, त्रयाणाम भुवनानाम समाहार।
चतुष्पदी, चतुर्णाम पदानाम समाहार है। तो सभी के अंदर आपको क्या मिल रहा है? समाहार है, समाहार है, समाहार है, समाहार है, मतलब समूह का सभी के अंदर बोध हो रहा है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है हमारे सप्तानाम ऋषिनाम समाहार है, सप्तऋषि, सप्तानाम ऋषिनाम समाहार है। त्रिलोकी, त्रियाणाम लोकानाम समाहार है। पंचवटी, पंचानाम वटानाम समाहार है। तो यहां पे देखिए दोस्तों, आप एक, त्रि, पंच, ये तीनों के तीनों क्या है? संख्या है, संख्यावाची शब्द है। यहां पे बात करें हम ऋषि की, यहां पे लोकी की और यहां पे वटी की, ये तीनों के तीनों क्या है? संज्ञा है। तो यहां पे हमें क्या पता चला, जब किसका बोध हो, जब दोस्तों संख्यावाचक शब्द के बाद संज्ञा आए तो वहां पर आपका द्विगु समास होगा दोस्तों। यह आपको यहां पे क्या करना है, याद रखना है। दूसरी बात हमने की थी कि यहां पे देखिए आपको जो भी विग्रह किया गया है उसके अंदर षष्ठी विभक्ति मिलती है। तो इसके अंदर विभक्ति कौन सी मिलेगी, जो आपका विग्रह होगा उसके अंदर षष्ठी विभक्ति मिलेगी। और षष्ठी विभक्ति के साथ क्या मिलेगा, समूह का बोध होगा। किसका होगा, समूह का बोध होगा। तो ये आपको दो चीजें अगर याद है तो आपका द्विगु समास है वो कंप्लीट है दोस्तों। अब एग्जाम्पल है कि उदाहरण सर बहुत सारे उदाहरण दो, तो बुक्स के अंदर बहुत सारे उदाहरण है, लेकिन मैंने जो यहाँ पे सात उदाहरण आपके सामने रखे हैं यही उदाहरण है, इनसे मिलते जुलते उदाहरण है। जैसे त्रियनाम चतुर्णाम कर देते हैं, सप्तानाम की जगह पंचानाम कर देते हैं। तो यहाँ पे सप्तऋषि, पंचऋषि, त्रिलोकी, चतुर्लोकी, पंचवटी, त्रिवटी, तो यहाँ पे क्या है चेंज कर दिया जाता है। और क्वेश्चन तो जो उदाहरण आएगा वो इसी प्रकार का आने वाला है दोस्तों। तो एक बार सभी मित्र ये कमेंट करके बता दें कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और जिन मित्रों ने अभी तक क्लास तेरह, क्लास चौदह तत्पुरुष समास और कर्मधारय समास नहीं देखा है वो एक बार प्लेलिस्ट संस्कृत के अंदर जाकर वीडियो जरूर देख ले, क्योंकि संस्कृत की ऐसी क्लास आपको कहीं पर नहीं मिलेगी दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।